मॉर्निंग, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, की हाल चाल है भाई लोग। मैं आपका दोस्त, आपका भाई Sujit कुमार, अपने इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। jssc परीक्षा में काफ़ी सबका स्वागत है दोस्तों। जैसा कि jssc के किसी भी एग्जाम के लिए paper 3 में 40 नंबर का आपको सामान्य अध्ययन यानी कि जनरल नॉलेज से रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। टोटल प्रश्न 40 उनसे रिलेटेड रहेंगे, चाहे वो हिस्ट्री से हो या पॉलिटी से हो या ज्योग्राफी से हो या करंट अफेयर्स का क्वेश्चन हो, तो उसमें जो है 40 इसमें क्वेश्चन जीके से रिलेटेड आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये जो है jssc के paper 3 के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है ये वीडियो, क्योंकि इसमें 40 प्रश्न जो रिलेटेड रहेंगे उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हम लोग सामान्य अध्ययन कहीं-कहीं से अध्ययन उसको हमेशा करते रहें, ठीक है। तो आज हम लोग भारत के मैप से क्या पढ़ेंगे कि अलग-अलग चीज़ों के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो जैसा कि हम लोगों ने पहला भारत का मैप ले लिया है और इसमें हम लोग नाभिकीय संयंत्र के बारे में डिस्कस करेंगे कि भारत में कहाँ-कहाँ नाभिकीय संयंत्र है, ठीक है। तो पहला जो है दोस्तों वो है कुम्हरिया, ठीक है। दूसरा है नरोरा, तीसरा है रावत भाटा, चौथा है काकरापारा, फिर है मिथीविर्दी, फिर है बारगी, फिर है तारापुर, फिर है जोधपुर, फिर है कैगा, फिर है कुदानकुलम, फिर है कलपक्कम, फिर है कोवाड़ा, उसके बाद है एक हरिपुर, ठीक है। तो भारत में टोटल कितने नाभिकीय संयंत्र हैं? तो भारत में टोटल 13 नाभिकीय संयंत्र हैं, ठीक है। तो इससे इतना ही क्वेश्चन बनता है कि भारत में टोटल कितने संयंत्र नाभिकीय संयंत्र हैं, तो 13 है। और दिया रहेगा कि इनमें से कौन सा शहर में नाभिकीय संयंत्र है और ऑप्शन वहाँ पर इनमें से एक कोई दिया रहेगा तो आपको इसमें से टिक आउट करना होगा, ठीक है। तो इसको आप आसानी से इसको स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। चलिए हम लोग नेक्स्ट पेज में देखते हैं कि नेक्स्ट पेज जो है वो किससे संबंधित है। तो दोस्तों जो नेक्स्ट पेज का टॉपिक है वह है लौह एवं इस्पात संयंत्र से रिलेटेड, ठीक है। मतलब कि भारत में लौह एवं इस्पात संयंत्र कहाँ पर प्रेजेंट है, ठीक है। तो पहला हम लोग स्टार्ट करते हैं, क्योंकि हम लोग झारखंड से हैं तो हम लोग झारखंड का ही इसमें पहला नंबर का रखे हैं। जैसे कि पहला है बोकारो, उसके बाद है जमशेदपुर, फिर है भिलाई, फिर है चंद्रपुरा, फिर है कलिंगनगर, फिर है गोपालपुर, फिर है पारादीप, फिर है विशाखापट्टनम, फिर बंदरपुर, फिर है दुर्गापुर, फिर है राउरकेला, फिर है रत्नागिरी, फिर है विजयनगरम, फिर है भद्रावती, फिर है सलेम। यानी कि लौह एवं इस्पात संयंत्र के कितना है भारत में, तो टोटल 15 है, ठीक है। तो इसमें भी आपको बोकारो, चंद्रपुरा और जो धनबाद है, सॉरी जमशेदपुर है, बहुत इंपॉर्टेंट ये होने वाला है, ठीक है। लौह एवं इस्पात संयंत्र है यहाँ पास, बोकारो, जमशेदपुर और चंद्रपुरा। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं सूचना प्रौद्योगिकी पार्क के बारे में, यानी कि IT park के बारे में कि कहाँ कहाँ भारत में IT park स्थित है, ठीक है। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पास पहला जो IT park है वो भारत की राजधानी में है, उसका नाम है दिल्ली IT park, जो कि दिल्ली में अवस्थित है, ठीक है। चलिए उसके बाद का जो IT park है दोस्तों वो है यहाँ पास डीएलए, ठीक है, डीएलएफ नोएडा में है। फिर है इन्फोसिटी गांधीनगर में है, फिर है इन्फोटेक मुंबई में है, फिर है मागरपट्टा सैटेलाइट ये जो है टाउनशिप पुणे में है, इलेक्ट्रॉनिक सिटी बेंगलुरु में है, इंटरनेशनल टेक पार्क बेंगलुरु में है, टेक्नो पार्क तिरुवनंतपुरम में है, सिपकॉट चेन्नई में है, साइबर वैली चेन्नई में है, हाईटेक हैदराबाद में है और मिलेनियम सिटी कोलकाता में है। ठीक है, तो ये जो थे भारत के टोटल सूचना प्रौद्योगिकी या इसे IT park भी कह सकते थे, ये हैं। ठीक है, चलिए इसके आगे हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो आगे है रामसर कन्वेंशन आर्द्रभूमि स्थल के बारे में। ठीक है, तो जो पहला रामसर कन्वेंशन आर्द्रभूमि स्थल है वो है होकेरा आर्द्रभूमि बुलर झील श्रीनगर में है। आगे है सूरी नसार, यहाँ मनसार झील जम्मू कश्मीर में है। आगे है यहाँ पास त्यो त्सोमोरी जो कि लद्दाख में है। फिर है पोंग डैम जो कि महाराणा प्रताप बांध में है। फिर है चंद्रताल जो स्पीति वैली में है। आगे है रोपड़ आर्द्रभूमि जो कि पंजाब में है। ठीक है, इसमें से जो सबसे इम्पोर्टेंट है यहाँ पास रामसर कन्वेंशन में, वो यहाँ पास जो है कि <clears throat> मणिपुर का लोकटक झील है, क्योंकि मणिपुर का जो है आजीविका इसी लोकटक झील से ही चलती है। ठीक है, आगे है यहाँ पास हरिक आर्द्रभूमि, आगे है कंजी आर्द्रभूमि, रेणुका झील, फिर है सांभर झील जयपुर में, केवलादेव नेशनल पार्क राजस्थान में, अपर गंगा उत्तर प्रदेश में, नालस सरोवर जो है रोवर पक्षी विहार गुजरात में है, और भोज आर्द्रभूमि भोपाल में है, दीपोर बिल असम में है, ईस्ट कोलकाता वेलेंटेडस जो कि कोलकाता में है, और लोकटक झील जो कहाँ है मणिपुर में है, रुद्र सागर जो कि त्रिपुरा में है। उसके बाद है दोस्तों यहाँ पास की भीतरकनिका, ठीक है, तो ये भीतरकनिका मैनग्रोव उड़ीसा में है, चिल्का झील उड़ीसा में, कोलेरू झील आंध्र प्रदेश में, और point Calimere wild life and world sanctuary Tamil Nadu में है, अष्टमुडी झील कोल्लम में है। आगे है सस्थानम कोटा झील जो कि क्विलोन में है। ठीक है, तो ये थे भारत के रामसर कन्वेंशन आर्द्रभूमि स्थल। ठीक है, तो चलिए हम लोग पांचवें पेज में चलते हैं। तो पांचवें पेज में बताया गया है कि यूनेस्को हेरिटेज साइट, ठीक है, मतलब जो यूनेस्को के हेरिटेज साइट के सूची में स्थित है जो कि भारत से है। ठीक है, तो चलिए हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ से है माउंटेन रेलवे कालका शिमला में है, great Himalaya national park Chandigarh, Nanda Devi फूलों की घाटी नेशनल पार्क, आगरा का किला, Fatehpur Sikri, hill forts of Rajasthan, Keoladeo national park, Jantar Mantar Jaipur, Rani का वाव उसके बाद है यहाँ से आ, आगे है चंपानेर, पावागढ़ में है एलिफेंटा की गुफाएं, Chhatrapati Shivaji terminal, churches and convents of Goa. आगे है पश्चिमी घाट कर्नाटक का, पश्चिमी घाट नीलगिरी का, पश्चिमी घाट केरल का, चोल मंदिर तंजौर वाला, महाबलीपुरम, और उसके बाद है हम्पी, ठीक है। हम्पी के बाद है पटकल, पटकल, आगे है एलोरा, फिर है अजंता, आगे है सांची का स्तूप जो है भीमबेटका, फिर है खजुराहो का मंदिर, फिर है सूर्य मंदिर कोणार्क का है। उसके बाद है सुदर्शन नेशनल पार्क और सॉरी सुंदरवन नेशनल पार्क, फिर माउंटेन रेलवे जो कि दार्जिलिंग का है, फिर है बोध गया बिहार का, नालंदा, फिर है काजीरंगा नेशनल पार्क है, मानस वन्यजीव अभ्यारण्य है, कंचनजंगा नेशनल पार्क है और माउंटेन रेलवे नीलगिरी वाला है और पश्चिमी घाट सह्याद्री का है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग सिक्स नंबर चैप्टर में जाते हैं पेज में। तो सिक्स नंबर बताया गया है कि अठारह सौ सत्तावन से जुड़े जो विद्रोह हैं उसके बारे में, ठीक है। तो चलिए हम लोग अठारह सौ सत्तावन से जुड़े स्थल के बारे में पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो दिल्ली रिलेटेड है, कानपुर रिलेटेड है, लखनऊ है, झांसी है, ग्वालियर है, इलाहाबाद है, बरेली है, फौज फौजाबाद है, आरा है और मथुरा है, ठीक है। यहाँ पास जो है इससे रिलेटेड हम लोग इसकी जानकारी ले लिए। चलिए हम लोग नेक्स्ट पेज में चलते हैं। तो नेक्स्ट पेज में यहाँ पास बताया गया है कि भारत में खनिज संसाधन का क्षेत्र, ठीक है। तो भारत में कौन कौन से खनिज ज़्यादा तौर पर पाए जाते हैं, तो चलिए हम लोग देख लेते हैं। कोयला पाया जाता है, पेट्रोलियम पदार्थ पाया जाता है, स्वर्ण पाया जाता है, लोह अयस्क पाया जाता है, तांबा पाया जाता है। उसके बाद है बॉक्साइट पाया जाता है, अभ्रक पाया जाता है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं यहाँ से कि मृदा संचरण, ठीक है, संरचनाएं की कैसी है भारत का मृदा संचरण। तो यहाँ से आप लोग देख लीजिएगा कि कौन कौन सी स्टेट में क्या क्या पाया जाता है, ठीक है। जैसे कि झारखंड में यहाँ पास बॉक्साइट का यहाँ पास दे रहा है बी बी, उसके बाद ए दे रहा है यानी कि अभ्रक का दे रहा है यहाँ पास गिरिडीह और कोडरमा के पास, आ, बाकी इतना ही दिया गया है। चलिए आगे है फिर कोयला वाला देख लीजिएगा, कोयला यहाँ पास धनबाद के क्षेत्र में दिया गया है, इधर के क्षेत्र में यहाँ पास कोयला का भी वहाँ पास झारखंड में दिया गया है। आगे है भारत में मृदा संचलन के बारे में, तो देख लीजिए यहाँ पास जो पर्वतीय मृदा है वो हरा कलर से डिनोट है, यानी कि ये पर्वतीय मृदा है। उसके बाद यहाँ पास यहाँ पास पर्वतीय मृदा फिर है अरुणाचल प्रदेश में पर्वतीय मृदा। आगे है दोमट मिट्टी क्षेत्र, तो दोमट मिट्टी वाला क्षेत्र जो है दोस्तों यहाँ पास इसमें दोमट मिट्टी का क्षेत्र है। फिर है लाल तथा पीली मिट्टी का जो क्षेत्र है, तो जहाँ पास ऐसे ऐसे किया गया है वो लाल और पीली मिट्टी का क्षेत्र बनाया गया है। काली मिट्टी का क्षेत्र वहाँ पास है जहाँ पास आपको ऐसा एरो दिखाया गया है, यानी कि काली मिट्टी का क्षेत्र है ये वाला, ठीक है। आगे है लेटराइट मिट्टी, लेटराइट मिट्टी का भी क्षेत्र है, ये सब जो है लेटराइट मिट्टी का क्षेत्र है। आगे है बलुई मृदा का क्षेत्र, तो बलुई मृदा का क्षेत्र भी यहाँ पास दिखाया गया है। चलिए आगे है, हम लोग चलते हैं आगे का पेज में। तो यहाँ पास दिया गया है कि राज्य और उनकी यहाँ पास राजधानियों के बारे में है, ठीक है। तो चलिए हम लोग यहाँ से इसको देख लेते हैं। तो यहाँ पास है कि श्रीनगर, जम्मू, ठीक है, चंडीगढ़, शिमला, देहरादून, जयपुर, गांधीनगर, भोपाल, लखनऊ, मुंबई, पणजी, बेंगलुरु, तिरुवनंतपुरम, चेन्नई, अमरावती, हैदराबाद, रायपुर, भुवनेश्वर, कोलकाता, अगरतला, आइजोल, इम्फाल, रांची, पटना, शिलोंग और कोहिमा और दिसपुर और ईटानगर और गंगटोक, ठीक है। तो वहाँ पास भारत के सिलेबस में भी इसको दिखाया गया था कि आपको राजधानी से पूछा, यानी कि श्रीनगर को यहाँ पास ले लीजिएगा, लेह का जम्मू हो गया, लद्दाख का, और यहाँ पास चंडीगढ़ का पंजाब हरियाणा का चंडीगढ़, शिमला कहाँ का है तो हिमाचल प्रदेश का शिमला है, उत्तराखंड का देहरादून हो गया, राज, राज, राजस्थान का हो गया जयपुर, गुजरात का गांधीनगर, मध्य प्रदेश का भोपाल हो गया, उत्तर प्रदेश का लखनऊ हो गया, महाराष्ट्र का मुंबई हो गया, गोवा का पणजी हो गया, और यहाँ पास बेंगलुरु हो गया, आंध्र प्रदेश का बेंगलुरु लिख लीजिएगा, तिरुवनंतपुरम जो है केरल का राजधानी तिरुवनंतपुरम, यहाँ पास तमिलनाडु का चेन्नई, और अमरावती जो है वहाँ पास आंध्र प्रदेश का अमरावती, तेलंगाना का हैदराबाद हो गया, छत्तीसगढ़ का रायपुर हो गया, उड़ीसा का भुवनेश्वर हो गया, पश्चिम बंगाल का कोलकाता हो गया, और यहाँ पास अगरतला के बारे में बताया गया है। तो यहाँ पास त्रिपुरा तो अगरतला, ठीक है, आइजोल, तो आइजोल कहाँ का है तो यहाँ पास इम्फाल को, इम्फाल जो है इसको देख लेते हैं हम लोग, मिजोरम का आइजोल हो गया, मणिपुर का इम्फाल हो गया, झारखंड का रांची हो गया, बिहार का कहाँ हो गया पटना, शिलोंग हो गया यहाँ पास, और यहाँ पास शिलोंग दोस्तों यहाँ पास शिलोंग, अरुणाचल प्रदेश का शिलोंग हो गया, मेघालय का कोहिमा हो गया, असम का दिसपुर हो गया, यहाँ पास ईटानगर जो हो गया अरुणाचल प्रदेश का, और सिक्किम का हो गया यहाँ पास गंगटोक, ठीक है। तो उसी प्रकार यहाँ पास कुछ क्षेत्रीय यहाँ पास भौगोलिक संरचना के बारे में डिस्कस किया गया है इस पेज में, तो यहाँ पर इसको भी हम लोग देख लेते हैं। तो जैसे कि लाल लाल जहाँ पर दिखाया गया है यहाँ पास हल्का ब्लू टाइप सा, वो जो है हिमालय पर्वतीय क्षेत्र है। यहाँ पास मरुस्थल भूमि का बारे में बताया गया है, दक्षिणी भारत के यहाँ मैदान के बारे में बताया गया है, दक्कन के पठार के बारे में बताया गया है, और पूर्वी तटीय पदार्थ इस के बारे में यहाँ से बताया गया है। चलिए आगे है कि यहाँ पास भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के महत्वपूर्ण अधिवेशन स्थल जो कहाँ कहाँ हुए थे उनके बारे में है। तो चलिए हम लोग इसको भी फटाफट से जान लेते हैं। तो यहाँ पास है कि बम्बई अठारह सौ पचासी का अध्यक्षता हुआ था, कोलकाता में उन्नीस सौ छह में हुआ था, सूरत में उन्नीस सौ सात में हुआ था, नागपुर उन्नीस सौ चौबीस में हुआ था, बेलगांव में उन्नीस सौ चौबीस में हुआ था, मद्रास में उन्नीस सौ सत्ताईस में हुआ था, लाहौर में उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, फैजपुर में उन्नीस सौ छत्तीस में हुआ था, हरिपुरा में उन्नीस सौ अड़तीस में हुआ था, त्रिपुरी उन्नीस सौ उनचालीस में हुआ था, मेरठ जो है उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था। ये जो है कांग्रेस के महत्वपूर्ण अधिवेशन थे कुछ वहाँ पास। आगे है यहाँ से कि अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र जो कि कहाँ का स्थित है उसके बारे में है, ठीक है। तो चलिए हम लोग फटाफट जान लेते हैं कि अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र जो है वो कहाँ कहाँ है। Indian remote सोनसिंह इंस्टीट्यूट देहरादून में है। सोलर ऑब्जर्वेटरी जो है उदयपुर में है। Space application centre and development and education community unit Ahmedabad में है। मास्टर कंट्रोल फैसिलिटी हासन में है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो मुख्यालय बेंगलुरु में है। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर जो कि कहाँ है तो तिरुवनंतपुरम में है। और liquid pro propulsion system centre ये भी तिरुवनंतपुरम में है। आगे है लिक्विड प्रोपल्शन इंस्पेक्शन फैसिलिटी जो कि महेंद्रगिरी में है। सार सेंटर श्री हरिकोटा में है। नेशनल रिमोट सेंसिंग एजेंसी जो है हैदराबाद में है। उसके बाद यहाँ पास आ गया है मेटेरियोलॉजिकल रॉकेट सेंटर बालासोर में है और down range centre Port Blair में है। ठीक है, तो ये हम लोग क्या किए कि मैप के आधार से भारत के सामान्य ज्ञान को जानने का कोशिश किए थे। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।